यह फुल्ली ओटमेटिक एक इंक्यूविटर यह कैसे बना इसे सीखने के लिए इस वीडियो को लाश्ट तक देखिए हेलो और वेलकम भाई लोग मैं हूं आमान और आप देख रहे हैं इंडियन क्रेटिव चैनल इस वीडियो में आप देखेंगे किस तरह से एक फुल्ली ओटमेटिक एक इंक्यूविटर बनाए जाता है तो चलिए फिर स्टार्ट करते हैं हमने यहां पर एक बॉक्स लिया जो इसे हमें उपर से काटना पड़ेगा और साइड से इसे पैग भी करना पड़ेगा तो कुछ इस तरह हम इसे काट लेते हैं यह एक इक्यूविटर ओनली 500 में रेडी हुआ है मेरे पास कुछ इस तरह काटून था तो मैंने इस तरह का बनाया है आप चाहे तो बड़ा भी ल सकता है यह फुल्ली ओटोमेटिक है जो कि ए घंटा में टर्न आउन करता है आउन करता है हमने लिया और फॉने रखने के लिए बॉल भी लिया है कि यह टेंपरचर कंट्रोलर को सेंस करेगा इसमें हम टेंपरचर 37.7 बना के रखेंगे कि यह हमार डिसी सप्लाय जो कि सेंसर बगड़ा को और डिसी फैन को पावर सप्लाय करेंगा यह बारे वोल्ट का इसे हमने कुछ इस परकार से फिट किया है यह हमारा कुलिंट फैन जो कि बारे बोल्ट का है यह हम इसलिए लगा रहे हैं ताकि हमारा गर्वी सभी जगा बड़ाबर बना तो और इसमें हमिनुटी के लिए हम लोग इसमें वाटर का उठ्रीयो करने वाले हैं इस बाल में कि यह हम पीच में जानी बार रहे इसलिए है ताकि हमारा चुजा कोई इधर में आ सके मसीन का एडिया अलग है और चुजे का एडिया अलग है कि यह हम यहां पर कुछ बटन लगा रहे हैं जो कि करने वाला है यह एग रखने वाला इसे हम काट के कुछ इस तरह से करते हैं कर दो कि अर्फलो का बना रहे हैं हमने जैसा बताया था कि हमारा मसल फूली अटोमेटिक है तो हम इसे कुछ इस तरह से करते हैं यह हमने उड का पिस लिया है जो कि आपके काट्वन के बॉक्स के हाइट का नुसर रहेगा इसे कुछ इस तरह से बनाते हैं इसको कर दो कि आपके का पिस तरह से बनाते हैं कर दो कर दो झाल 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 यह हमारा मोटर है डिसी जिसका की आर्पीम पो ओनली शिक्स टू सेवन है जो कि हमारा टर्न करने वाला यह टर्न करेगा हमारे एक को इसे कुछ इस तरह से फिट करना पड़ेगा अब हम इस मोटर को बिल्कुल सेंटर में लगा लेते हैं सेंटर में नहीं लगाने पर यह परफेक्ट काम नहीं करेगा इसे इसलिए बिल्कुल हम सेंटर में लगाएंगे से कुछ इस तरह से, हम इसे क्रेंसे बांदेंगे से कुछ इस तरह से वर करेका, इसे कुछ इसे कुछ इस तरह से वर करेका इसे हम इसे बांदेंगे अब भाई लोग हम यहां बेटरी से अप अपरेट कर रहे हैं जोकि मैनुवली अपरेट वड़ाए बेटरी से इसे अटोमेटिक करने के लिए एक मोड्यूल हुआता है लेकिन हम लोग अभी मेड्यूल नहीं लगाएंगे इसे कुछ इस तरह घड़ी के परियोग से उपयोग में लाएंगे तो उसके लिए अपने कोई घड़ी चाहिए और इसमें कुछ सेटिंग एक घंटा में रहेगा ताकि हमारा एक घंटा में टर्द कड़े तो हम इसे मसीन में लगा लेते हैं तो हम लेते हैं यूल भाएंगे बत्त प्रिंग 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 झाल झाल तो हम यहां पर गड़ी लिये हैं और गड़ी को खोल के इसका बिच वाला पार्ट निकाल लेंगे इसे हम एक घंटा में टर्न करने के लिए बनाएंगे तो हम इसमें मिनिट की सुई को रहने देंगे और सभी सुईयों को इससे निकाल देंगे ताकि एक घंटा में हमारा इसमें टच कर जाए अब यहां पर हम एक रिले लिये हैं इस रिले को पुरी तरह से उपेंड कर देंगे और उस रिले को कुछ इस तरह से इसमें सेट कर देंगे ताकि हमारा मिनिट की सुई एक घंटा में आके इससे बराबर टकराए और हमारा एक रोटेट हो तो आपको आइडिया लग चुका होगा कि किस तरह से इसे एक घंटा में वर्ट करने वाला है तो आप यहां देख सकते हैं इसे मसीन लगाने के पाद इस तरह से वर्ट करता है मैं एक पाद से रिपीट करता हूं इसमें टेमपरेचर 37.7 सेट करेंगे और यह हमारा अंडे से बच्चा निकलने में 20 तिम का समय लेता है और हमने यह पुस बटन जो लगाया था वह इससे रोटेट करने के लिए है और हमने एक उपर जो घरी का खोला था सिसा वह उपर लगा दिया है तो देखने में बाहर से लुक अच्छा लगे और हमें अंदर का चीज भी दिखाई पड़ जाए तो हमारा इसमें रिए 90 परसेंट का वा था तो आप देखे वीडियो और इंजॉय किजिए कुछ समझ में ना आए तो कॉमेंट किजिए और हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब किजिए और लाइक किजिए झाल कर दो कर दो दो पते आते एक प्लत कर दो कि दोता है दोपकरिया जो भ मैंन डेंजां सबस्कत्टम्हना अपलों लुए लिए ए मैंन अअहद लिया धिर्ग जब कि अलतो लिए टनी के सांखई पड़ ऐगा मैं कि भाइब कर दे काई बाइब कर दो कि अदिए हैं कि लगार बाद हो पुश्चाई बड़ हो गए लावर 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 ऑाट जो ख़स्ट भी लावरू कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो नाद से कर दो कर दो कि अक अपति दो कर दो डाहर है कर दो कर दो कर दो